हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। शिक्षा और रोज़गार इस सीरीज़ के अंतर्गत आज रोज़गार से रिलेटेड एक नोटिफिकेशन लेकर आए हुए हैं। IDBI बैंक ने अपनी एग्जीक्यूटिव्स की रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन जारी की है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये उनकी एडवर्टीजमेंट है रिक्रूटमेंट एग्जीक्यूटिव्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट पे। एक अच्छी बात यह है कि अगर आप तीन साल उनके पास कॉन्ट्रैक्ट पे काम करते हैं तो आपको कंसिडर किया जाएगा जो असिस्टेंट मैनेजर लेवल ए या ग्रेड ए की जो पोजीशन है उसके लिए। तो अच्छा मौका है ये। देख लेते हैं नोटिफिकेशन में क्या लिखा है। सबसे पहले तो आप देखिए, आपका जो लास्ट डेट रहेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन का वो है 18 अगस्त 2021 और आपकी जो लास्ट डेट है पेमेंट फ़ीस भरने की एप्लीकेशन फ़ीस वो भी है 18 अगस्त 2021। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए वो सिर्फ और सिर्फ ग्रेजुएशन चाहिए, मिनिमम पचपन प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए और अगर आप S C S T P W D candidate है तो आपको सिर्फ और सिर्फ पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए। अगर आप पोस्ट की बात करें तो 920 टोटल पोजीशंस है। यहाँ पर मैक्सिमम एज जो रहेगा वो 25 साल लिमिट है और मिनिमम 20 साल की लिमिट है। यहाँ पर उन्होंने टेंटेटिव जो ऑनलाइन टेस्ट रहेगा उसकी डेट दे रखी है 5 सितंबर 2021, जो चेंज भी हो सकती है बिकॉज ऑफ कोविड। यहाँ पर आप देखिए जो कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन है वो भी दे रखा है। अनरिजर्व के लिए 373 पोस्ट है, एससी के लिए 138, एसटी के लिए 69, ओबीसी के लिए 248, ईडब्ल्यूएस के लिए 92, वीआई के लिए 9, ओएच के लिए 9, एचआई के लिए 9 और एमडी स्लैश आईडी के लिए 9। ये पीडब्ल्यूडी की कुछ कैटेगरीज थे और उसके लिए उन्होंने वो रिजर्वेशन कर रखा है नौ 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 सीट्स का। तो यहाँ पर आप देखिए ये टोटल 920 पोजीशंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात, जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर आप तीन साल तक इस पोजीशन पे काम करें तो वो लोग आपको परमानेंट करने का भी सोच सकते हैं और आप एलिजिबल हो जाएंगे परमानेंट की पोजीशन के लिए जो असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए की पोस्ट होगी। यहाँ पर आप देखिए जो कट ऑफ डेट रहेगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए एज वाइज वो है एक जुलाई 2021। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 4 अगस्त से 18 अगस्त तक चलेगा और फीस भी आपको जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ीस है भरनी पड़ेगी वो भी डेट्स 4 अगस्त से 18 अगस्त तक रहेगा। ऑनलाइन जो टेस्ट रहेगा उसकी जो डेट है वो 5 सितंबर टेंटेटिवली है। यहाँ पर आप अगर देखेंगे तो आपको जो सैलरी मिलेगा या रेम्यूनरेशन मिलेगा तो पहले साल आपको उनतीस हज़ार मिलेगा, फिर उसके बाद में दूसरे साल आपको इकतीस हज़ार मिलेगा और उसके बाद में आपको तीसरे साल चौंतीस हज़ार रुपये मिलेगा। यहाँ पे क्लियरली लिखा है बोल्ड लेटर्स में, अगर आप तीन साल सक्सेसफुली कंप्लीट करते हैं कॉन्ट्रैक्चुअल सर्विस तो आप एलिजिबल हो जाएंगे appointment as assistant manager grade A IDBI bank के सिलेक्शन प्रोसेस के थ्रू जो IDBI बैंक कंडक्ट करेगा। तो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है ये, फिक्स रेम्यूनरेशन से एक अच्छा खासा सैलरी भी है अगर आप कॉन्ट्रैक्चुअल पे भी काम करेंगे तो। यहाँ पर आप देखिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने आपको पहले बोल दिया, नेशनैलिटी से एज के रिलेटेड हमने डिस्कशन कर दिया। कुछ एज रिलैक्सेशन मिला है कैटेगरी वाइज, तो S C S T category के लिए पाँच साल का, ओ बी सी के लिए तीन साल का, जो बेंचमार्क डिसेबिलिटी रहेगा उनके लिए 10 साल का, एक सर्विसमैन कमीशन ऑफिसर इन सब के लिए 5 साल का, और जो पर्सनस अफेक्टेड बाय 1984 राइट्स रहेंगे उनको भी 5 साल का है। यहाँ पर जो अपर एज लिमिट के रिलैक्सेशंस है वो उनकी कैटेगरी वाइज दे रखा है यहाँ पे टेबल में उन लोगों ने। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए मैंने आपको पहले ही बोल दिया है कि आपके पास में एक बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए, या फिर आपके पास में कोई भी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन जो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या सेंट्रल गवर्नमेंट जो रिकॉग्नाइज है उन इंस्टीट्यूशन से होना चाहिए। उसके बाद आपके पास में वैलिड मार्कशीट्स होनी चाहिए, डिग्री सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। यहाँ पर आप देखिए कि जो IDBI बैंक है उनके पास में राइट्स है कि वो लोग जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको चेंज कर सकते हैं एजुकेशन के रिलेटेड, परसेंटेजेस के रिलेटेड, बट वो हर इंस्टीट्यूट को उतना आ, मिल ही जाता है आ, काम करने के लिए। यहाँ पर आप देखिए कि नॉन रिफंडेबल आपको एप्लीकेशन फ़ीस देनी पड़ेगी। एप्लीकेशन फ़ीस जो है दो सौ रुपये S C S T candidates और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए है, और थाउजेंड रुपीज़ बाकी सारे कैंडिडेट्स के लिए होगा। आपको ऑनलाइन ही पे करना है फ़ीस, रिफ़ंड नहीं होगा। कैसे अप्लाई कर सकते हैं आप, तो आप देखिए यहाँ पर उन्होंने एप्लीकेशन कैसा करना है, आपके photograph, signature, left thumb impression and hand written declaration, ये सारी चीज़ें आपको रखनी है रेडी और उसको फिर आपको अपलोड करना पड़ेगा। आप देखिए जो आईडी है आपका, वैलिड आईडी और मोबाइल नंबर, ये दोनों यूनिक चीज़ें रहेंगी तो वो आपको प्रॉपरली देना पड़ेगा। अगर आप देखिए यहाँ पर <clears throat> उन्होंने जो डायमेंशंस दिए हुए हैं, signature, left thumb impression, hand writing declaration, image, ये सारी चीज़ों के यहाँ पर उन्होंने डायमेंशंस और फाइल साइज़ दे रखी हैं। तो इंडिविजुअली आप चेक कर सकते हैं सिग्नेचर के लिए क्या है, फिर उसके बाद में फ़ोटो इमेज के लिए क्या है और ये सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट इसमें एम्प्लॉयड होंगे तो आपको प्रॉपर चैनल के थ्रू आना पड़ेगा, बिकॉज ये कॉन्ट्रैक्चुअल है तो जो ऑलरेडी एम्प्लॉयड है वो शायद ना भी अप्लाई करे। यहाँ पर आप देखिए जो <clears throat> इंटीमेशन चार्जेस जो होंगे यहाँ पर उन लोगों ने दे रखे हैं, जो मैंने पहले ही आपको बता दिया था। आपको जो एप्लीकेशन करना होगा वो यहाँ पे आप आइए W W W dot I D B I bank dot in, यहाँ पर आके आपको recruitment of executives on contract 2021 इसके ऊपर क्लिक करना है और अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन कीजिए, सेव नेक्स्ट करते जाइए और जो भी डिटेल्स वो मांगेंगे वो कंप्लीट कीजिए। इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशंस मत रखिए वरना आपकी कैंडिडेचर कैंसिल हो सकती है। पेमेंट आपको online debit card, RuPay, Master, Visa, ये सारे कार्ड या internet banking, immediate payment settlement system, mobile wallets, किसी भी तरीके से आप इनका पेमेंट कर सकते हैं। जो ई रिसीट है वो जनरेट करके अपने पास रख लीजिए, बाद में आपको रेफरेंस के लिए अच्छा होगा। एज और ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है, क्वालिफिकेशन भी आपको मैंने पहले बोल दिया है। अगर आपके पास में वर्क एक्सपीरियंस रहेगा तो अच्छी बात है। कास्ट सर्टिफिकेट और ये सारे जो आप कैटेगरी के सर्टिफिकेट्स होंगे वो भी आपके पास में होने चाहिए। उसके बाद में हम अभी मूव करते हैं जो टेस्ट या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा उसके डिटेल्स पे। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा एग्जीक्यूटिव के लिए एक ऑनलाइन टेस्ट के ज़रिए रहेगा। यहाँ पे आपको रीजनिंग के 50 क्वेश्चंस होंगे 50 मार्क्स के लिए, फिर वर्किंग इंग्लिश लैंग्वेज के 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के लिए, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स के लिए। तो टोटल आप देखिए 150 क्वेश्चंस होंगे और 150 नंबर के लिए। ये जो टेस्ट है वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगा और बाइलिंगुअली भी होगा इंग्लिश और हिंदी में। पेनल्टी अगर देखेंगे आप for each wrong answer penalty जो रहेगा वो 0.25 मार्क्स का पेनल्टी रहेगा हर रॉन्ग आंसर के लिए। उसके बाद में ये टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद में उनके जो फाइनल सिलेक्शन होगा, ऑफर अपॉइंटमेंट की ये सारी चीज़ें होंगी। सिर्फ जो मेडिकली फिट होंगे कैंडिडेट्स उनके लिए होगी। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने ऑलरेडी दे रखी है। अगर आप जो टेस्ट सेंटर्स की बात करेंगे तो यहाँ पे उन्होंने एक बड़ा लिस्ट दे रखा है टेस्ट सेंटर्स का, जहाँ पे मैं आपको लेके चलता हूँ। तो ये सीधा आप देख सकते हैं जो टेस्ट सेंटर्स होंगे उनकी लिस्ट। ये सारे आपको एनेक्शर वन में सारी चीज़ें मिलेंगी। फोटोग्राफ की साइज़ क्या होनी चाहिए, कैसा होना चाहिए, थंब राइटिंग डिक्लेरेशन, सिग्नेचर, ये सारी डिटेल्स यहाँ पे उन्होंने दे रखी है। कैसे अपलोड करना है उसकी भी प्रोसेस आपको यहाँ पर डिटेल में उन्होंने दे रखी है। अगर आप देखेंगे तो सिटी नेम और ये जो स्टेट है उनका दे रखा है डिटेल्स यहाँ पर उन्होंने एनेक्शर टू में। तो आप देख लीजिए, ये इंडिविजुअली जा कर के भी आप चेक कर सकते हैं। अच्छा अपॉर्चुनिटी है इनिशियली तीन साल के लिए, पेमेंट भी तो सही है वैसे देखे तो पेमेंट सही है। और उसके बाद में एक अपॉर्चुनिटी है परमानेंट पोजीशन का जो असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड ए के लिए होगा। तो जल्द से जल्द अप्लाई कीजिए। IDBI bank, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। धन्यवाद।